नमस्तुभ्य नमस्तुभ्य नमस्तुभ्य। नमस्कार, जय गौ माता। एक बार फिर हम मानसरोवर पंचगव्य गौशाला एवं अनुसंधान केंद्र, जो कि गांव सरकपुर जिला गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश में है, आज फिर एक नई वीडियो के साथ, नई सवेरे के साथ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमारे यहाँ जो गुरुकुल है, गौशाला है, इसमें बहुत सारी जो वनस्पतियाँ हैं, वन औषधि हैं, उनमें से एक जो मैं आज आप बात करने वाला हूँ वो अपामार्ग के बारे में वाला हूँ। ये जो पौधा है ये अपामार्ग का पौधा है और अपामार्ग आयुर्वेद में अपामार्ग जो शब्द है उसका अर्थ बताया है कि रोगों का नाश करने वाला, यानी कि अपामार्ग का जो हिंदी अर्थ है वो है कि सभी बीमारियों का नाश करने वाला एक ऐसा पौधा। और अपामार्ग की जो प्रकृति है, मैं पहले प्रकृति से पहले बता दूं कि अपामार्ग को अलग अलग नामों से क्षेत्र के अनुसार लोग जानते हैं। अपामार्ग को चिरचिटा भी बोलते हैं, कई जगह अपामार्ग को जो है औंगा के नाम से भी जानते हैं, चिरचिटी के नाम से भी जानते हैं। तो अपामार्ग अलग अलग क्षेत्रों में या अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से हो सकता है। लेकिन इसकी मैं आपको दिखा दूं कि इस पे छोटे छोटे जो चावल के आकार के जो दाने लगे होते हैं और इसकी जो प्रकृति है आयुर्वेद में वो उष्ण प्रकृति है, इसकी मतलब तासीर जो है वो गर्म तासीर है। और ये आयुर्वेद अनुसार वात और कफ का जो शमन करता है उसको सम करता है और पित्त को थोड़ा बढ़ा देता है। तो इसलिए अपामार्ग को जब भी लेना है तो थोड़ा सावधानी रख के ही लेना है। और अगर बीमारियों की मैं बात करूं तो ऐसी कोई बीमारी नहीं है मनुष्य देह में होने वाली जो अपामार्ग से ठीक नहीं हो सकती। मैंने तो अपामार्ग के बारे में आयुर्वेद में इतना जाना और पढ़ा है, मैं सिर्फ इतना आपको बता देना चाहता हूँ कि जो अपामार्ग है ये ऐसी कोई भी बीमारी नहीं है मनुष्य देह में जिसमें ये आराम ना करता हो या लाभ ना करता हो। तो इसके फ़ायदा जानने से पहले जान लेते हैं कि इसको लेने की जो सावधानी है वो क्या-क्या है। तो आयुर्वेद में जो अपामार्ग को लेने की सावधानी है वो ये बताई है कि 12 साल से कम उम्र के बच्चे इसका सेवन खाने के रूप में है ना नहीं कर सकते, और गर्भवती महिलाएं नहीं कर सकती, और ऐसे लोग जिनको किसी न किसी का शरीर का कोई ऑपरेशन होके आया है वो ऑपरेशन वाले भी अपामार्ग का सेवन नहीं कर सकते, और अपामार्ग को ऐसे व्यक्ति भी सेवन नहीं कर सकते जिसका जो ब्लड का प्रेशर है वो हमेशा जो तीव्र रहता है, ज़्यादा रहता है। तो ये सावधानी हो गई। दूसरा अपामार्ग का जो फ़ायदा है वो मैं बता देता हूँ कि शरीर में आपका मस्तिष्क से लेके और नीचे पैर के अंगूठे तक, इसके बीच के जितने भी अंग और इनके उपांग मतलब इनके सहयोगी अंग हैं, वो सब में इसका लाभ होता है। अगर मैं बात करूं इसके मस्तिष्क की, तो अब किसी व्यक्ति को, मतलब ऐसे कोई व्यक्ति हैं जिनको सर में दर्द रहता है, माइग्रेन रहता है और समय समय पे जो है उसका मन अच्छा नहीं रहता है, मन परेशान रहता है, तरह तरह के मन में ख्याल आते हैं, ख्यालात आते हैं, तो ऐसे रोगियों के लिए इसकी जो पत्तियां हैं, मैं आपको एक बार फिर दिखा देना चाहूँगा। है इसकी जो पत्तियां हैं, इन पत्तियों को लेके और इसका बारीक पीस के जो पाउडर बना लो, आप चूर्ण बना लो या पेस्ट बना लो और उसको माथे पे यानी फोरहेड पे लगाओ तो इससे दर्द में बहुत आराम मिलता है। अब बात आती है इसके, मैं जल्दी जल्दी बता देना चाहता हूँ क्योंकि इस पे तो दो घंटे भी बहुत कम है, इसके इतने गुण हैं। अब हम लेके आते हैं नीचे, मस्तिष्क से नीचे ही जैसे हम अपने फ्रंट पे चलते हैं, शरीर के मतलब चेहरे पे आते हैं, तो आँख, आँख के लिए इसके जो पत्ते हैं इनका रस निकालें हम, पत्तों को अच्छे से साफ़ करके, तो लगभग दो एम एल इसका रस और एक एम एल इसमें जो हम शहद मिलाएं, शुद्ध छोटी मधुमक्खी का, एकदम प्राकृतिक तरीके से जो निकला हुआ हो, तो एकदम प्राकृतिक तरीके से जो पत्तियों का रस निकला हो वो पत्ती का रस हम दें दो, दो एम एल के आसपास, और एक एम एल जो है वो बिल्कुल शुद्ध प्राकृतिक तरीके से निकला हुआ शहद मिलाएं और अपनी आँखों में इसको हम जो है मन उसकी तरह लगाएं, जैसे काजल होती है ना, काजल आयुर्वेद में सौवीर आंजन काजल बोला है, तो काजल को हम अपनी आँखों में लगाएं, काजल की तरह इसको, या आँखों में एक एक बूंद डाल भी सकते हैं। फिर उसके बाद हम आते हैं नाक पे, तो हमारी नासिका में जिसको ज़्यादा जुकाम रहता हो, सर्दी रहती हो, है ना, ऐसी कोई समस्या है तो इसके पत्ते का रस ले और नाक में थोड़ा सा लगा ले। फिर आते हैं मुंह की बात, दंत की बात, दांतों की बात, तो इसकी जो ये पेड़ है, इस पेड़ की जो नीचे जड़ें हैं, ये जड़ें बहुत उपयुक्त हैं। आपको मुंह में कोई भी बीमारी हो गई है, मतलब मुंह के अंदर छाले हो गए हैं, आपके दांत हिलते हैं, दांतों के अंदर कोई कीड़ा लगा हुआ है, जिसको हम ऐसे होता नहीं है लेकिन लोग बोलते हैं कि पायरिया लग गया, दांतों से जो है खून आ रहा है, स्मेल आ रही है, ठंडा गर्म लग रहा है पानी, तो खाने पीने में समस्या है, तो इसकी जड़ की जो दातुन है उस जड़ को लेके दातुन करके हम जब देखते हैं तो हमको बहुत लाभ मिलता है। फिर हम नीचे आते हैं कि स्किन के ऊपर देखते हैं अपने पूरे बाहरी आवरण पे, तो स्किन में जो है कोई भी समस्या हो आपको, कोई भी स्किन प्रॉब्लम हो, तो स्किन प्रॉब्लम में आप जो है इसका पत्तियों का सब अच्छे से साफ़ करके धो के इसका लेप आप लगाएं तो स्किन प्रॉब्लम से आपको सम, जो निजात मिल सकती है, कोई भी समस्या हो। साथ में इसका हम देखते हैं जो है आप जो अगर किसी की ताप तिल्ली, जिसको तिल्ली मतलब स्प्लिन जिसको हम बोलते हैं, स्प्लिन अगर बढ़ी हुई है तो इसकी पत्तियों का लेप लेके और उस पत्ती को, इस लेप को उसके ऊपर हम लगाएं, पत्ती को लेके लेप बना के, तो बहुत आराम मिलता है। और एक और चीज़ कि शरीर में कहीं भी कोई गांठ बन गई है तो इसके पत्तियों का लेप बना के उस गांठ पे लगाएं तो आराम मिलता है। अब ये तो हो गई बाहर की बात, अब हम चलते हैं उसके अंदर की बात। तो अंदर मतलब शरीर में ये लीवर के लिए बहुत अच्छी होती है। लीवर के लिए इसको कैसे उपयोग करना है, इसके जो पंचांग है, मतलब इसके जो ये चावल नुमा जो इसके बीज हैं, इन बीजों को लेके और पत्तियों को लेके और इसकी जड़ को निकाल के इसका पूरा पौधा लेके सुखा के पाउडर बना के इसका दो ग्राम पाउडर ये दो ग्राम मिश्री, इसको हम मिला के रखें और इसको खाएं तो हमको बहुत आराम मिलता है। तो ऐसी इसकी बहुत सारी चीज़ें हैं। और इसका एक और आराम हमको मिलता है, सबसे ज़्यादा देखने में मिला है कि ऐसे लोग जिनको मधुमेह है, मधुमेह के लोग लोगों को भी इसके जो पंचांग का चूर्ण लाभ करता है। और जिनको पेशाब से संबंधित कोई भी बीमारी है, पेशाब आने में कोई समस्या है, पेशाब करने में इन्फेक्शन हो जाता है, यूटीआई जिसको बोलते हैं, तो भी इसकी पत्तियों का चूर्ण जो है धनिए के चूर्ण में मिला के बहुत लाभ करता है। तो इसके बहुत सारे लाभ हैं, कोई शरीर का ऐसा अंग नहीं बचता जिसमें ये काम नहीं करता। और ऐसे व्यक्ति, मैं बता देना चाहता हूँ, आयुर्वेद में एक शब्द है भस्मक। जिन व्यक्तियों को भस्मक रोग हो गया है, मतलब कोई भी कितना भी भोजन कर लें वो सबको भस्म कर जाते हैं, शरीर में लगता नहीं है, ऐसे रोगियों के पेट में कीड़े हो जाते हैं, तो उनके लिए ये सबसे अच्छा काम करता है कि इसकी जो जड़ें हैं उसको निकाल के पीस के पाउडर बना के तीन ग्राम सुबह तीन ग्राम शाम पाउडर को एक सप्ताह तक हम लें तो भस्मक रोग से निजात मिल सकती है। ऐसी बहुत बीमारियां हैं जिसमें इसका उपयोग होता है। मैंने अपनी वीडियो में शुरू में ही आपको बताया था कि ये मैं इसके बारे में जितना बोलूँ उतना ही कम है। और इसके नाम से भी जाना जाता है कि अपामार्ग मतलब सभी रोगों का नाश करने वाली एक ऐसी वनो औषधि। तो इसलिए ये वीडियो उपयुक्त नहीं है, क्योंकि इतना समय नहीं है कि आपको मैं दो चार मिनट में छः मिनट में इसकी पूरी वो कर दूं, क्योंकि इसमें विभिन्न बीमारियों को ठीक करने की क्षमता है। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सभी को जय गौ माता, वंदे गौ मातरम, जय आयुर्वेद, जय प्रकृति, जय राजीव भाई।